हमारे जो दिल्ली का मुख्यमंत्री है केजरीवाल, वो रास्ते खुलवाने के लिए कुछ भी नहीं कर रहा है। अच्छे अच्छे पकवान वहाँ लोगों को बना करके खिलाए जा रहे हैं। जब वहाँ खाने को मिलेगा तो घर कौन जाएगा? कनाडा से दुनिया भर का पैसा किसानों के लिए आ रहा है कि लंगर लगा रहे हैं। लंगर किसके लिए लगाया जाता है? लंगर लगाया जाता है भूखों के लिए, अपाहिजों के लिए, जो कि बिल्कुल एकदम बेकार लोग हैं, उनके लिए गुरु का लंगर लगाया जाता है। ये तो एक आपस में लंगर लगा करके और आपस में एक दूसरे को मिल बांट करके खा रहे हैं। और पंजाब को देखे देखे और छुट भैये नेता जो चमचागिरी, जो कि अपनी राजनीति चमकाना चाहते हैं, वो भी आकर के खड़े हो गए हैं। अगर किसान अन्नदाता है तो कपड़े वाला कौन है? कपड़े का दाता। मकान बनाता है वो मकान का दाता। अरे हर कोई आदमी अपना अपना काम करता है, अपना अपना पैसा लेता है। तुम इन बुड्ढों बुड्ढों को क्या बादाम खिला खिला करके इनको दस्त लगवा दोगे? बाहर से पैसा जिनके पास ब्लैक मनी दुनिया भर की है वो भेज रहे हैं। अभी पकौड़े बना दिए, थोड़ी देर के अंदर दारू आ गई, थोड़ी देर के अंदर नमकीन आ गई, थोड़ी देर के अंदर पूड़ी आ गई, थोड़ी देर के अंदर आलू आ गई, थोड़ी देर के अंदर खीर आ गया, थोड़े दिन के अंदर आलू आ गया। जब इतना आदमी खाएगा तो मरेगा नहीं, क्या होगा, बचेगा क्या वो? मेहनत करने से कम मरता है और खाना खाने से ज़्यादा मरता है। जब हमारे देश के अंदर कोरोना की वैक्सीन आ गई है, अखिलेश यादव कहता है कि हमें इस पर विश्वास नहीं है। अरे तुझे तो अपने बाप पे भी विश्वास नहीं था जो उसकी राजनीति छीन करके अपनी चमकाने में लगा है। दूसरी चीज, ममता बनर्जी जिसको बोलने की तमीज नहीं है, आज बीजेपी का अध्यक्ष बंगाल में जाकर के अपनी सभा करता है तो उसको बोलती है अड्डा नड्डा वड्डा गड्ढा। ये काई की पढ़ी लिखी है? इसने अपने घर को सुखी नहीं रखा और बंगाल की जनता को नहीं सुखी रखा, सबको दुखी रखा। ये तीनों बिल लागू हो गए तो इन लोगों के घर के चूल्हे जलने बंद हो जाएंगे। जो सिख लोग मरेंगे, जो किसान के भेष में उनकी चिताओं पे जाकर के इनको हाथ सेकना है।
नमस्कार दोस्तों, किसान आंदोलन को अड़तीस दिन हो चुके हैं और सातवें दौर की जो बैठक हुई है सरकार के साथ में पूरी तरीके से विफल रही, उसका कोई सोल्यूशन नहीं निकला। हम बात करते हैं सर से।
देखिए, ये चाहे सातवें दौर की बैठक हो या आठवें दौर की, दसवें दौर की हो, ये असफल होनी होनी है। देखिए, मैं आपको बता देता हूँ, उसका कारण सबसे बड़ा ये है कि इसके अंदर जब तक दलाल लोग घुसे हुए हैं, जो कमीशन एजेंट हैं, जब तक वो नहीं हटेंगे तब तक ये वार्ता सफल नहीं हो सकती। एक तरीके से जो हलचल और जो जमावड़ा लगा रखा है वो एक नाजायज़ है, क्योंकि उससे क्या है कि पूरी दिल्ली की जनता आहत हो रही है। सबके रास्ते एक तरीके से बंद हो चुके हैं, लोगों का निकलना बढ़ना जो है वो एक सबको ठेस लगी हुई है। और दूसरा, हमारे जो दिल्ली का मुख्यमंत्री है केजरीवाल, वो रास्ते खुलवाने के लिए कुछ भी नहीं कर रहा है। आज हमारा दिल्ली का व्यापार बिल्कुल एकदम ठप हो चुका है। जो दिल्ली में व्यापारी व्यापार के लिए आते थे बाहर से, वो बिल्कुल भी अब दिल्ली में नहीं आ पा रहे हैं। यहाँ पे जितने भी बाजार हैं, थोक के बाजार वगैरह सारे बंद पड़े हैं। और अपने आप को जो लोग किसानों का आंदोलन और किसानों का मसीहा जो कहते हैं, इसके लिए वो लोग कुछ भी नहीं कर रहे हैं। क्योंकि आज वहाँ अगर देखा जाए, मेन जो जमावाड़ा होने का कारण है, इन लोगों ने क्या कर रखा है, वहाँ अत्याधुनिक और अच्छे अच्छे पकवान वहाँ लोगों को बना करके खिलाए जा रहे हैं। जब वहाँ खाने को मिलेगा तो घर कौन जाएगा? रहने की, खाने की, पीने की हर तरह की व्यवस्था वहाँ कर दी गई है। कनाडा से दुनिया भर का पैसा किसानों के लिए आ रहा है, है? तो वहाँ से कौन लोग हटेगा? वहाँ तो और जमावाड़ा बढ़ेगा। और वहाँ पे जो वहाँ के सिख लोग ये बोलते हैं कि लंगर लगा रहे हैं। लंगर किसके लिए लगाया जाता है? लंगर लगाया जाता है भूखों के लिए, अपाहिजों के लिए, जो कि बिल्कुल एकदम बेकार लोग हैं, उनके लिए गुरु का लंगर लगाया जाता है। ये तो एक आपस में लंगर लगा करके और आपस में एक दूसरे को मिल बांट करके खा रहे हैं। बुढ़े बुढ़े जिनकी उम्र सत्तर से पिछहत्तर अस्सी साल है, उनको सिंधु बॉर्डर पे ला करके इन लोगों ने बिठा दिया है। जिनके बस की ट्रैक्टर नहीं चला सकते, खेत में दस कदम चल नहीं सकते, ऐसे ऐसे लोगों को इन लोगों ने ला के बिठा दिया है। क्योंकि ये लोग कौन हैं? ये लोग कमीशन एजेंट हैं और ये लोग जब तक कमीशन एजेंट इस मसले के अंदर इंटरफेयर करेंगे तब तक वहां से कोई धरना प्रदर्शन हटने वाला नहीं है।
कनाडा से लगभग डेढ़ करोड़ रुपए भारतीय यूनियन के जो महासचिव हैं उनके अकाउंट में आए हैं और फंडिंग बराबर आ रही है। इस जो फंडिंग आ रही है इसके पीछे विपक्ष का भी हाथ है।
देखिए, विपक्ष का भरपूर हाथ है। कैप्टन अमरिंदर सिंह एक तरीके से कांग्रेस पार्टी का मुख्यमंत्री पंजाब के अंदर है और सबसे जो अगर ज़्यादा ऑब्जेक्शन उठ रहा है किसान बिल को लेकर के, वो पंजाब के अंदर उठ रहा है। और पंजाब को देखे देखे और छुट भैये नेता जो चमचागिरी, जो कि अपनी राजनीति चमकाना चाहते हैं, वो भी आकर के खड़े हो गए हैं। कुछ गाजीपुर में खड़े हो गए, कुछ शाहजहाँपुर में खड़े हो गए, कुछ सिंधु बॉर्डर पे इन लोगों ने जमावाड़ा लगा लिया। ये लोग कर क्या रहे हैं? ये लोग कर क्या रहे हैं? ये लोग कर क्या रहे हैं? लोगों को एक दूसरे किसान को भड़का रहे हैं। दूसरी चीज है, किसान, किसान को ये लोग क्या कह के भड़का रहे हैं? अन्नदाता। अगर किसान अन्नदाता है तो कपड़े वाला कौन है? कपड़े का दाता। मकान बनाता है वो मकान का दाता। अरे हर कोई आदमी अपना अपना काम करता है, अपना अपना पैसा लेता है। किसान अगर अन्न उपजाएगा तो किसी को फ्री में नहीं देगा। दाता उसको बोलते हैं जो किसी को फ्री में दान कर रहा हो। दाता कोई नहीं है आजकल के टाइम पे। आजकल के टाइम पे हर कोई आदमी मेहनत करता है और मेहनत के बदले वो पैसा लेता है। फ्री में कोई किसी के ऊपर एहसान नहीं करता। और इतनी तगड़ी जो फंडिंग चल रही है बाहर से, कनाडा से, अभी सवेरे देखना एक हज़ार टन, एक हज़ार टन तो बादाम के लिए पैसा भिजवाया है और बोला और चाहिए तो और ले लो। अरे भैया तुम एक बताओ, किसानों के घर में खाने के लिए रोटी नहीं है, ठीक है, तुम इन बुड्ढों बुड्ढों को क्या बादाम खिला खिला करके इनको दस्त लगवा दोगे, बीमार कर दोगे? और इन लोगों की जो मृत्यु हो रही है, जो घर के अंदर अपने सादा सिंपल रोटी खाते थे, आज इनको तला भुना सब कुछ खिला खिला करके आज इन लोगों का पेट खराब कर करके और इनकी मौत का कारण जो बन रहे हैं, कौन बन रहे हैं? ये जो बाहर से पैसा जिनके पास ब्लैक मनी दुनिया भर की है वो भेज रहे हैं।
कह रहे हैं कि मृत्यु हो रही है, वहाँ पे लोग मर रहे हैं, लेकिन अभी वीडियो में कुछ न्यूज वीडियो भी वायरल हुई है, न्यूज में भी दिखाया गया कि वहाँ पे जो नॉर्मल मौतें गांव में हो रही, वहाँ से डेड बॉडी ले आके बॉर्डर पे रख रहे हैं, उसके बाद में हंगामा काट रहे हैं कि ये यहाँ पे इतने लोग मरे हैं और मतलब कि एक प्रोपोगंडा पेश करने की कोशिश कर रहे हैं।
देखिए, बोल तो रहे हैं 24 घंटे में एक मौत हो रही है। अब मौत कैसे हो रही है, कहाँ हो रही है और कब हो रही है? आ, किसान आदमी, बड़ा बुजुर्ग आदमी अपने घर में रहता है, परहेज का खाना खाएगा, परहेज से रहेगा, ठीक है, और अपना स्वास्थ्य को ठीक रखेगा। अब यहाँ पे क्या है, अभी पकौड़े बना दिए, थोड़ी देर के अंदर दारू आ गई, थोड़ी देर के अंदर नमकीन आ गई, थोड़ी देर के अंदर पूड़ी आ गई, थोड़ी देर के अंदर आलू आ गई, थोड़ी देर के अंदर खीर आ गया, थोड़े दिन के अंदर आलू आ गया। जब इतना आदमी खाएगा तो मरेगा नहीं, क्या होगा, बचेगा क्या वो? और उनका मारने का कारण क्या है? मारने का तो ये जो एजेंट लोग हैं, ये लोग देखना कितनी जनता वहाँ पे इसी तरह से खिला खिला के मार देंगे। आजकल आदमी मेहनत करने से कम मरता है और खाना खाने से ज़्यादा मरता है, और खाना भी बेहिसाब खिलाया जा रहा है क्योंकि फ्री का है, पेट तो अपना है ना, खाना पराया साला उड़े लो जितना मर्जी खाया जाए तुम्हारे पेट के अंदर। तो ये हालत हो रही है सिंघु बॉर्डर पे।
अभी तो वहाँ जो गाजीपुर बॉर्डर है, सिंघु बॉर्डर है या टिकरी बॉर्डर है, वहाँ पे तो वहाँ से एक्स वर्कर भी वहाँ पे मतलब पहुँचाई जा रही हैं और वहाँ पे ऐसे ऐसे भी मतलब कि एक एजेंडा पेश किया जा रहा है वहाँ पे छोटे छोटे बच्चों को इमोशनल ब्लैकमेल कि मोदी और तेरे को कितने पैसे चाहिए ले लो, कब तक मरवाएगा। मतलब इस तरीके के विपक्ष की क्या राजनीति, गंदी राजनीति को कोशिश कर रहे हैं या फिर जो विदेश में बैठे हुए हैं या फिर मोदी सरकार गिराने की ये कोशिश हो रही है।
देखिए, विपक्ष का एक मैं छोटा सा उदाहरण दे रहा हूं आपको। विपक्ष का ये अपना, चाहे आप ममता बनर्जी हो, चाहे अखिलेश यादव हो, चाहे ये आपका कैप्टन अमरिंदर सिंह हो, चाहे ये अशोक गहलोत हो, जहाँ जहाँ विपक्ष की सरकार है, ठीक है, देखिए कैसे कैसे ऑब्जेक्शन उठाते हैं। आज जब हमारे देश के अंदर कोरोना की वैक्सीन आ गई है, अखिलेश यादव कहता है कि हमें इस पे विश्वास नहीं है। अरे तुझे तो अपने बाप पे भी विश्वास नहीं था जो उसकी राजनीति छीन करके अपनी चमकाने में लगा है। आज तो समाजवादी पार्टी को गर्त में लेके चला गया। गलत कह रहा हूँ, सही कह रहा हूँ? आज समाजवादी पार्टी पूरी तरह से गर्त के अंदर चली गई है। दूसरी चीज, ममता बनर्जी जिसको बोलने की तमीज नहीं है, आज बीजेपी का अध्यक्ष अगर बंगाल में जाकर के अपनी सभा करता है तो उसको बोलती है अड्डा नड्डा वड्डा गड्ढा। ये काई की पढ़ी लिखी है, है? एक ऐसे चरित्रहीन ममता बनर्जी, ठीक है, जो कि ना तो एक ने अपने घर को सुखी नहीं रखा और बंगाल की जनता को नहीं सुखी रखा, सबको दुखी रखा। पे साड़ी हवाई चप्पल पहन करके पूरे बंगाल को लूट करके बैठ गई है। उसी तरीके से अशोक गहलोत अगर राजस्थान के अंदर कुछ होता है तो उसका राजस्थान से मतलब नहीं होता है, उसका होता है यूपी से मतलब कि यूपी के अंदर फर्जी बलात्कार हुआ, उसके अंदर गिरफ्तार क्यों नहीं हुआ, सीबीआई जांच क्यों नहीं। अपने यहाँ कुछ हो जाता है तो उसको उसकी जांच की कोई चिंता नहीं है। आज कैप्टन अमरिंदर सिंह, जिसका कि पूरा पूरा बहुमत पंजाब के अंदर है, 1500 से 1600 जियो के टावर उखाड़ करके फेंक दिए गए। नुकसान किसका हुआ? जनता का हुआ। जनता का क्या हुआ? मोबाइल नेटवर्क गायब जिनके पास है, बच्चों की पढ़ाई बाधित हो गई। इतना सब कुछ होने के बाद, इतना सब कुछ होने के बाद में भी आज कैप्टन अमरिंदर सिंह के कान पे जू नहीं रेंग रही है। क्यों? क्यों नहीं रेंग रही है? क्योंकि सबसे बड़े दलाल अगर अगर किसानों की उपज के हैं सुखबीर सिंह बादल, प्रकाश सिंह बादल, कैप्टन अमरिंदर सिंह, ये इतने बड़े दलाल हैं। आज अगर ये तीनों बिल लागू हो गए तो इन लोगों के घर के चूल्हे जलने बंद हो जाएंगे। बेशक इनके पास राजनीति में बहुत दो नंबर से पैसा कमाते हैं, सब कुछ बढ़िया बढ़िया अपना कमा कमा के बढ़िया कर लिया। आज इन्होंने पूरी जनता को, पंजाब की जनता को सिंधु बॉर्डर पे लाके फेंक दिया। सुखबीर सिंह बादल कितने दिन आकर के बैठा, प्रकाश सिंह बादल कितने दिन आके बैठा, कैप्टन अमरिंदर सिंह कितने दिन आकर के बैठा? नहीं बैठा ना, क्योंकि उन लोगों तो करना क्या है, मौतों की राजनीति करनी है। जो सिख लोग मरेंगे, जो किसान के भेष में उनकी चिताओं पे जाकर के इनको हाथ सेकना है, और इनकी राजनीति जो चरित्र है वो सारी जनता की समझ में आ चुका है। देखिए, बहुत ये तो 10 परसेंट भी किसान नहीं है, 90 से पिचानवे परसेंट किसान इस बिल के समर्थन में है। और भारत सरकार ने तय कर लिया है कि जो बहुमत होगा उसके आधार पे ही कानून आएगा, जिसका बहुमत ज़्यादा होगा बिल तभी बनेगा। ये चंद जो किसान आके बॉर्डर पे बैठ गए हैं, इनसे कुछ होने वाला नहीं है। हमें नहीं चाहिए इनका गेहूं, हमें नहीं चाहिए इनकी फसल। अपनी फसल उगाएं, अपने लिए खाएं, हमें इनसे कोई मतलब नहीं, चाहे बेचे या ना बेचे, मगर जनता को सही तरीके से रहने दें, सही राह दिखाएं। अगर आप फल, अगर आप फसल उगाते हैं तो हम फसल खरीदते हैं, हम फसल खरीदते हैं, खरीद करके खाते हैं, बच्चों को खिलाते हैं, चाहे हम राशन के भाव लेके आए, चाहे ब्लैक से लेके आते हैं, चाहे कैसे भी लेके आते हैं, मगर तुम लोगों का हम लोग गेहूं खरीदते हैं।